प्रदेश की खास खबरों के साथ आप सभी सुन रहे हैं सुजस आवाज वजस्थान प्रदेश की हाइलाइट्स के साथ मैं सालिहा और मेरे साथ हैं मेधा बीका ने के जसरा सर में आज किसान सभा का आयोजन हुआ इसे संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री अशोग कहलोत ने कहा मुख्यमंत्री ने जसरा सर में किसान सभा को संबोधित करते हुए तीन घोशनाएं की बीका नेर प्रभारी और कृशीमंत्री लालचंद कटारिया ने इस मौके पर राजस्थान की उपलब्धियों का जिक्र किया कि लगातार साड़े चार साल में लंपी और करोना आने के बाद भी जिस परकार से विकास की गती इस राजस्थान पर देश को दी मैं कह सकता हूँ कि उसी का परिणाम है कि आज देश के अंदर दूद उत्पादन के अंदर राजस्थान पहले इस्थान पे आगया है जलोज बढ़े, डिगी बनाई, तारबंदी का किया, ये सारे विकास कारे मुख्य मंतरी जी के नेतुत में, इनकी मंसा थी कि राजस्तान का किसान ताकतवर बने, राजस्तान का पसुपालक ताकतवर बने वहीं पूर्वनेता प्रतिपक्ष रामेश्वर लाल डूडी ने किसानों को पेंशन देनी की मांग करते हुए, कहा कि उन्होंने इस बारे में प्रधान मंतरी को पत्र लिखा है मुक्य सजिव उशा शर्मा ने महंगाई रहा शिविरो को मिल रही सफलता पर खुशी जताते हुए कहा कि दो दिन में ही दैनिक लक्ष से दो गुना लाभार्थियों ने पंजी करण करवाया है उन्होंने शिविरो के बहतर प्रबंधन के लिए सम्मंदित विभागों और जिला कलेक्टरों की सराहना करते हुए कहा कि जिला कलेक्टर इन कैम्पों का नियमित दोरा कर सुचा रूप क्रियानवेन सुनिश्चित करें CS ने आज सचीवाले में वीडियो कॉन्फरिंस द्वारा शिविरों की समिक्षा करते हुए इस बात पर भी जोर दिया कि लाभार्थियों को दिये जा रहे मुख्यमंत्री गारंटी कार्ड पर लेबल आवशक रूप से चस्पा किया जाए साथ ही अस्थाई कैंपों में लाभार्थियों की संख्या बढ़ने पर उनका पंजी करण इस्थाई शिविर में करवाया जाए सीएस ने जिला कलेक्टरों को कैंप इस्थल पर हेल्प डेस्क इस्थापित करने गर्मी से निपटने के इंतजाम सूनिश्चित करने के भी निर्देश दिये इसे पहले मुख्यमंत्री ने जसरासर गाउं में लगे महंगाई राहत शिविर का निरीक्षन कर व्यवस्थाओं का जायजा लिया मुख्यमंत्री की सकारतमक सोच आज पूरे प्रदेश में राहत की बरसात कर रही है हर जरूरतمنद व्यक्ति को सुकून मिल रहा है उदैपुर जिले के विबिन क्षेतरों खासतोर पर ग्रामीर आदिवासी अंचल में अभियान को लेकर खासा उत्सहा है एक ही छट के नीचे सरकार के दस प्रमुख योजनाओं का फायदा लेने के लिए हर व्यक्ति उत्साहित होकर इन शिविरों में भाग ले रहा है भाइता में लिए चिरन जी 25 लाग का वीमा और 10 लाग का दुरुगटमा भीमा और राशन खीरी और साथ ही हमें जो योजना के चिरन जी का वफाधा देले वे फिरी राशन कान का हुआ है और साथ ही हमारे 100 यूनिट विजली का मैं अश्रो केलो साब को अबार्जट करता हूं इन्होंने राजिस्टान के अंदर बहुत अच्छी में राजिस्टान के लिए वह सरणी एक काम है मैं उनको बहुत बहुत बदेश हैं मुझे फ्री राजिसन का लाब मिला है चिरंची पी जो 25 लाग का बोहे हो मिला है और 10 लाग का दो गटा भी माय होजना का मिला है मुख्यमंत्री के पहल पर राजस्थान सरकार की ओर से चलाय जा रहे महंगाई राहत प्रशासन गाउं के संग अभ्यान के दौरान सीकर में फत्यपूर में पिधायक हाकम अली ने मुख्यमंत्री गारंटी कार्ड वित्रित किये धोद क्षेत्र की जेठी ग्राम पंचायत में जेठी को बेरी गाम से जोडने वाला लगभग चार किलोमीटर लंबा रास्ता पिछले 55 सालों से प्रचलित था परंतु राजस्था रिकॉर्ड में नहीं था यह प्रकरण धोद उपखंड अधिकारी के सग्यान में आने पर उन्होंने तुरंत धोद राजस्था टीम को मौके पर भेज कर इसका प्रस्ताफ तयार करवा कर इस रास्ते का राजस्था रिकॉर्ड में अंकन करवाया और शिविर स्थर पर उपस्थित ग्राम बासियों को इसका आदेश प्रदान किया अच्छा रिस्पॉंस मिला है राजस्थान और यहां तक कि राज के बाहर के कई लोग जिनके रिष्टदार सूडान में है ने इन नंबरों पर जानकारी मांगने के साथ साथ संगर्ष प्रभावित अफ्रीकी देश में मौजूद अपने व्यक्तियों के बारे में विवर प्रदान करवाया है बीकानेर हाउस रिजिडेंट कमिशनर ओफिस और राजस्थान फाउंडेशन के संयुक्त प्रयासों से सूडान में फसे राजस्थानियों की सूची भी विदेश मंत्राले को मुहया करवाई गई है राजस सरकार ने प्रदेश में अवैद खनन परिवहन और भंडारन गतिविधियों में विभिन पुलिस थानों में दर्ज एफाईयार पर समय बद्द अनुसंधान कारवाई की मौनिटरिंग व्यवस्था को चाक चौबंद किया है ACS माइन्स डॉक्टर सुबोध अगरवाल ने बताया कि प्रदेश में अवैद खनन गतिविधियों में दर्ज प्रक्रणों में करीब 91 प्रतिशत मामलों में सक्षम नयायलेयों में चालान पेश कर दिया गया है वही केवल दो प्रतिशत में जाच का काम जारी है कॉंस्टिबल भरती 2021 में समक्र वरियता सुची से 19 अभ्यर्थियों का चेहन हुआ है पुलिस मुख्याले जैपुर के रिव्यू बोर्ड ने आरेसी की दिल्ले स्थित बारवी बटालियन की कॉंस्टिबल भरती 2021 में कॉंस्टिबल सामाने ड्यूटी के पत पर जोईन नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की जगे 19 अन्य अभ्यर्थियों का चेहन समग्र वरियत सूची से किया है आरेसी की बारवी बटालियन के कमांडेंट ने बताया कि चैनित अभ्यर्थियों की सूची राजस्थान पुलिस की वेबसाइट www.police.rajistan.gov.in पर देखी जा सकती है एक्सपोर्ट ग्रोथ और फ्यूचर स्ट्रेटेजी ओफ राजस्थान पर चर्चा करने के लिए राज्य के प्रमुक और द्योगिक एवंवानिजिक संगठन और उध्योग पती एकटा हुए राजस्थान एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल की और से हुई इस बैठक में राजसी को चेर्मेन राजीव अरोरा ने भी हिस्सा लिया उन्होंने बताया कि राजस्थान से एक्सपोर्ट में काफी बढ़ोतरी हुई है और साल 2022-23 में यहां राजस्थान से लगभग 80,000 करोड रुपे का रिकॉर्ड निर्यात हुआ है यहां निर्यात के एक्षेत्र में अपार संभावनाई है राजस्थान के 21 जिलों में 28 अप्रेल से MSME सुबिधा शिविरों का आयूजन किया जाएगा इन शिविरों में उद्यमियों, व्यावसाईयों और नागरिकों को विभिन योजनाओं की जानकारी बिलेगी इच्चुक अभ्यर्तियों को योजना में आविदन तयार करने आधार भूठ सुविधाओं की जानकारी और उध्यमियों को अपने उत्पात की मार्केटिंग के लिए सहयोग और मार्दर्शन दिया जाएगा 12 अन्य जिलों में ये शिवर 4 मई से लगाए जाएगे राज़िपाल कलराज मिश्रु ने राजस्थान की प्रख्यात निशानेबाज अपूर्वी चंदेला को जगतगुरु रामाननदाचारी राजस्थान संस्क्रत विश्व विद्याले की और से विध्या वारिदी की मानद उपाधी प्रदान की है आज राज़भवन की दर्बार हॉल में राज़िपाल ने खेल जगत में भारत का नाम करने और उपलब्धिया प्राप्त करने के लिए अपूर्वी को शुपकाम नाए दी इस अफसर पर विश्व विद्याले के कुलपती प्रोफेसर आर एस दूबे ने जगतगुरु र प्रशासन और महिला अधिकारिता विभाक की और से ये सौगात दी गई है रेल्वे स्टेशन अब मदर फ्रेंडली बन गया है और महिलाओं की निजिता और सुरक्षा का खयाल रखा गया है राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोदपूर की और से मुख्यमंतरी लोग कलाकार प्रोटसहन योजना के तहट दो दिन की कारिशाला हुई राजस्थान सरकार की जन कल्यानकारी योजनाओ को आम जन तक पहुँचाने एवं उनके लिए गीतो नाटको और जिंगल कास रिजन कर उन्हें संगीत बद्ध किये जाने के उद्देश से आयूजित इस कारिशाला में राजस्थान के विबिनक शेत्रों के लोग कलाकार, साहित्यकार और रचना धर्मी शामिल हुए और अब जानी मौसम का हाल प्रदीश में एक नए पश्चमी विक्षोप की सक्री होने से आज दोपैर बाद कई जगा बारिश हुई बारा के छबड़ा में ओले भी गिरे जोदपूर, बीकनेर, अजमीर, जैपूर, उदैपूर, कोटा संभाग में कुछ भागों में कल तेज हवाय चलने और हलकी बारिश होने की संभाबना है नमस्कार